अस्सलाम वालेकुम students, welcome again back to my channel nursing benchers. I hope that you all are fine. अगर कोई नया होगा चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and press the bell icon so that you can get the notification on time. और हमारा टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप, ठीक है, दोनों ज्वाइन कर लेना, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पे आप अपने डाउट्स बता सकते हैं, कोई भी डाउट पूछना होगा वहाँ पे आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज कर रहे थे, सर Fee Structure के बारे में वीडियो एक डाल दीजिए, ठीक है, ताकि हमें पता चले गवर्नमेंट कॉलेज में क्या फ़ी होता है, ठीक है, semi govt में और प्राइवेट में क्या फ़ी रहता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो लाया आप लोगों के लिए। आप इसमें जानोगे fee structure in the government colleges, semi government and the private colleges, ठीक है। चलो हम वन बाय वन इसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। पहले हम देखेंगे गवर्नमेंट कॉलेजेस, ठीक है, और वो भी कौन से, कश्मीर के, ठीक है, याद रख लेना। कश्मीर के गवर्नमेंट कॉलेजेस हम पहले देखेंगे। नंबर वन पे हम टॉप वाइज, मतलब पहले टॉप मोस्ट कॉलेज की बात करेंगे, उसके बाद उससे लोएस्ट लोएस्ट, इसी तरह, ठीक है। पहले हम देखेंगे स्कीम सोरा। स्कीम सोरा में अगर हम बात करेंगे, इसकी बात करेंगे तो for BSc nursing course, वो तो कहाँ पे होती है, मदर मेहरबान में है ना। For BSc nursing course वहाँ पे फ़ी है ट्वेल्व थाउजेंड पहली ईयर, ठीक है, फर्स्ट ईयर ट्वेल्व थाउजेंड है, ठीक है, याद रख लेना। तो मैंने इसका पीडीएफ नहीं बताया, ऐसे आपको अच्छे से समझ आएगा। जो स्कीम सोरा है, लाइक मतलब जैसे कि मदर मेहरबान है ना, वहाँ पे BSc nursing के लिए पहले साल ट्वेल्व थाउजेंड फ़ी है, ठीक है। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट ईयर की बात करेंगे, नेक्स्ट ईयर इससे कम हो जाएगा, ये डिक्रीज़ होता है, क्योंकि जब आप पहले साल का फ़ी भरते हो वो एडमिशन फ़ी भी उसमें होता है, ठीक है। तो तकरीबन आपको मेरे हिसाब से आ, इसका आधा तकरीबन एट या सेवन थाउजेंड फिर आ, मतलब नेक्स्ट तीन साल होंगे, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूँगा अपनी कॉलेज की पुलवामा की, ठीक है, वहाँ पर पहले साल हमें नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड था, ठीक है, नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड, बट अब तीनों साल हमें कितना देना है, फोर थाउजेंड वन हंड्रेड, ठीक है, वन हंड्रेड। तो हमें अब जो आने वाले तीन साल है, second year, third year, fourth year, उनको उनमें हमें कितना देना है फ़ी, फोर थाउजेंड वन हंड्रेड। बट पहले साल कितना था, नाइन थाउजेंड। अब देखो हाफ इसकी फ़र्क है ना, तकरीबन फाइव थाउजेंड फ़र्क है। तो ये क्यों होता है, क्योंकि जो पहला साल होता है आपका उसमें एडमिशन फ़ी भी लेते हैं, आप टेंशन नहीं लेना, फिर नेक्स्ट ईयर वो कम हो जाता है, ठीक है। ये रहा इसका स्कीम सोलह का, ठीक है, ट्वेल्व थाउजेंड फर्स्ट ईयर का। एक सेकंड, इसको मैं यहाँ से रब कर लेता हूँ। उसके बाद अगर हम स्कीम सोलह की बात करेंगे, अगर हम पैरामेडिकल की बात करेंगे, ठीक है, पैरामेडिकल की बात करेंगे, यहाँ पे बीएससी पैरामेडिकल के लिए जो टेक्नोलॉजी कोर्सेज होती है वहाँ पे ट्वेंटी टू थाउजेंड है पर ईयर, ठीक है। फिर जाके वो कम हो जाएगा नेक्स्ट ईयर, बट पहले साल पर ईयर इतना नहीं है, पहले साल इतना है, ठीक है, twenty two thousand for paramedical and BSc nursing के लिए ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे, इसको मैं रब कर लेता हूँ, ठीक है। <clears throat> सेकंड जीएमसी श्रीनगर, ठीक है, पहले हम बात करेंगे बीएससी नर्सिंग के लिए, ठीक है, बीएससी नर्सिंग के लिए जो बीएससी नर्सिंग होती है वो होती है देवन बाग में, वो ही तो इसी के साथ है ना जीएमसी श्रीनगर के साथ, बट नर्सिंग होती है वहाँ पे, यहाँ पे पैरामेडिकल होती है। अगर हम नर्सिंग की बात करेंगे वहाँ है नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड, ठीक है, जो कि जो जो भी जीएमसी कॉलेज है ना, चाहे कश्मीर के आउटसाइड द कश्मीर, लगभग उनमें इतना ही है। आ, कुछ ऐसे कॉलेज है जिनमें टेन थाउजेंड है, बाकी में नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड, ठीक है, वो मैं बताऊंगा आपको किस किस में टेन थाउजेंड है, ठीक है। बीएससी नर्सिंग में यहाँ पे कितना है नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड। अगर हम बीएससी पैरामेडिकल की बात करेंगे, ठीक है, बीएससी पैरामेडिकल में, बीएससी पैरामेडिकल में वहाँ पे है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, twenty five thousand for BSc paramedical in GMC Srinagar, ठीक है। तो ये रहा सेकंड कॉलेज। अगर हम थर्ड देखेंगे अब <clears throat> तीसरा कॉलेज दैट्स जीएमसी बारामूला, ठीक है। अगर हम बारामूला की बात करेंगे, बारामूला में इसमें सेम है, ठीक है, इसमें भी बीएससी नर्सिंग के लिए नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड, ठीक है, और पैरामेडिकल के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, ये रहा इसका जीएमसी बारामूला का, ठीक है। उसके बाद फोर्थ अनंतनाग, इसमें सेम है, ठीक है, same as that of GMC Baramulla, ठीक है, ये रहा अनंतनाग। उसके बाद अगर हम बात करेंगे जीएमसी पुलवामा, जीएमसी पुलवामा में मैंने आपको ऑलरेडी बताया नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड, ये फर्स्ट ईयर का फ़ी है, ठीक है, first year, but second year, third year और फोर्थ ईयर, ठीक है, कितना है फोर थाउजेंड वन हंड्रेड, ठीक है, four thousand one hundred, forty one hundred second year, third year और फोर्थ ईयर, ठीक है। मैंने इससे पहले फोर ऐसे लिखा था ना, फोर फोर थाउजेंड, ये sorry four thousand one rupee, ठीक है, तो गलती से हो गया था। अब देखो नेक्स्ट अगर हम ये रहे कश्मीर के गवर्नमेंट कॉलेज सारे, ठीक है, हो गया कश्मीर के गवर्नमेंट। अब हम नेक्स्ट जाएंगे आउटसाइड द कश्मीर। अगर हम जीएमसी जम्मू की बात करेंगे, जीएमसी जम्मू में नर्सिंग नहीं होती है, वहाँ पे खाली पैरामेडिकल कोर्सेज होती है और फी है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, फर्स्ट ईयर फी कितना है ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद नेक्स्ट कॉलेज अगर हम बात करेंगे गेंग्याल, गेंग्याल जम्मू, ठीक है। अगर हम बात करेंगे, देखो मैं एक करके इन सबों का बोलता हूँ एक ही में, देखो GMC Gangyal, GMC Rajouri, GMC Udhampur, GMC Akhnoor, GMC Kishtwar, GMC Reasi, इन सब में इन सब में कितना फ़ी है आपको लगभग nine thousand to ten thousand, ठीक है, nine thousand to ten thousand. फिर जो गेंग्याल है वहाँ पे तकरीबन टेन थाउजेंड है, और जो आ, ये बाकी है मतलब इतना ही आपको रहेगा नाइन थाउजेंड टू टेन के आपको रहेगा, ठीक है। इन सब में गेंग्याल, रियासी और कठुआ, यहाँ पे वो भी मेंशन कर लेना, जीएमसी कठुआ, ठीक है। इन सब में कितना होगा nine K to ten K, but for BSc nursing याद रख लेना, बीएससी नर्सिंग, ठीक है।
BSc nursing के लिए वहाँ पे नाइन के टू टेन के, ठीक है। अगर हम अब पैरामेडिकल की बात करेंगे, ठीक है, जो पैरामेडिकल कोर्सेज वहाँ पे होते हैं लाइक जीएमसी डोडा में, वहाँ पे है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, जीएमसी डोडा में, और इतना ही रख लो आप ट्वेंटी जो बाकी पैरामेडिकल कोर्सेज होते हैं ना, लाइक जीएमसी डोडा में, जीएमसी कठुआ में, जीएमसी उधमपुर में, ठीक है, जीएमसी अगर हम बोलेंगे और कठुआ, ठीक है, ये मैंने बोला आपको, वहाँ पे है twenty K to twenty five K for paramedical courses, और इन्हीं कॉलेजेस में फॉर बीएससी नर्सिंग कितना है, nine K to ten K, ठीक है। तो ये रहे कश्मीर के और आउटसाइड द कश्मीर के सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस। अब अगर हम करेंगे semi government colleges की बात, ठीक है, semi government कश्मीर में दो कॉलेजेस है, ठीक है, लाइक वो एक तो है साउथ कैंपस अनंतनाग और सैयद मुंतकी, इनमें है तकरीबन फ़ी जो होगा आपका फोर्टी के टू फिफ्टी के, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे थे बट मुझे कंफर्म नहीं है अभी, बोल रहे थे कि जो सैयद मुंतकी कॉलेज है वहाँ पे सेवेंटी के फ़ी है। आप भी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता देना एक बार क्या कंफर्म ये है कि वहाँ पे सेवेंटी के है या फोर्टी, मतलब तकरीबन फोर्टी एट मुझे लग रहा है, बट स्टूडेंट्स बोल रहे हैं सेवेंटी के है वहाँ पे, फिर भी आप बता देना, ठीक है, कमेंट सेक्शन में वहाँ पे कितना फ़ी है सैयद मुंतकी कॉलेज में, ठीक है। बट जो साउथ कैंपस अनंतनाग है, जो बाकी जो semi government है वहाँ पे फोर्टी के टू फिफ्टी के वहाँ पे फ़ी है, ठीक है। और जो लाइक आउटसाइड द कश्मीर है, जम्मू के जो उसके तीन ब्रांच है, that's B G B S U, ठीक है, उसके तीन ब्रांच से वहाँ पे भी तकरीबन फोर्टी एट के तक होगा, मतलब फोर्टी टू फिफ्टी के, ठीक है। ये पहले साल का मैं बता रहा हूँ, उसके बाद वो कम होता है, ठीक है। ये थे कश्मीर के जो आउटसाइड द कश्मीर में semi government colleges है। अब हम बात करेंगे private colleges की, ठीक है। देखो private colleges में बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं, ठीक है, जिनमें मतलब जो कश्मीर यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी है, उन्होंने एक सर्कुलर निकाली पिछले साल, ठीक है। उन्होंने बोला जितने भी एफिलिएटेड है कश्मीर यूनिवर्सिटी के साथ, जो जितने भी कॉलेजेस है private colleges, उन उनमें उन्होंने रखा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, फ़ी, ठीक है। सारे कॉलेज इसमें नहीं इन्वॉल्व होते, बट जो बाकी कॉलेजेस है, ठीक है, अगर हम इनको छोड़ के बोलेंगे, ठीक है, उनमें तकरीबन आपका फ़ी जो रहेगा एटी फाइव टू नाइन्टी के, ठीक है, एटी फाइव टू नाइन्टी के, याद रख लेना। जो बाकी कॉलेज है प्राइवेट जो उसके साथ एफिलिएटेड नहीं होंगे, ठीक है, कश्मीर यूनिवर्सिटी के साथ, तो उनमें एटी फाइव टू नाइन्टी के फ़ी है, ठीक है। बट जो बाकी है सर्कुलर निकाला ये कश्मीर के यू ने, ठीक है, तो उन्होंने बोला कि इन सभी को कितना फ़ी होगा private colleges में जो कि एफिलिएटेड है किसके साथ, आ, कश्मीर यूनिवर्सिटी के साथ, ठीक है, उनको है सेवेंटी फाइव की, ठीक है। तो <clears throat> ये था कश्मीर कॉलेजेस, कश्मीर के ये private colleges. और जम्मू के जो private colleges है वहाँ पे है तकरीबन एट्टी टू नाइन्टी के, ठीक है, जम्मू के private colleges वहाँ पे भी है इतना ही, ठीक है। तो ये था आज का इसके बारे में, ठीक है, मैंने आपको डिटेल में समझाया किस कॉलेज में क्या फ़ी रहेगा। I hope that आपको अब समझ आया होगा। अब ये एक बात याद रख लेना, जो डॉक्यूमेंट्स आपको लगते हैं ना ड्यूरिंग एडमिशन, वो मतलब अभी से ढूंढ के रख लेना, उन पर मैं वीडियो बना ये डालूंगा, ठीक है, कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरत लगता है वहाँ पर ड्यूरिंग एडमिशन प्रोसेस, ठीक है, उसमें मैं अलग से वीडियो डालूंगा, आप कमेंट सेक्शन में बता देना, क्योंकि वहाँ फिर फिर अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं होगा आपके पास तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी ना। तो अभी आप कहीं कहीं से बना सकते हो, डुप्लीकेट बना सकते हो, ठीक है। तो अभी इसे ढूंढ लेना, मैं उस पर अलग सा वीडियो डालूंगा इंशाल्लाह, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।